हाँ तो नमस्कार दोस्तों, देखिए आज हम बात करने वाले हैं जिस वैकेंसी के बारे में, वह drdo यानी कि भारत का जो रक्षा अनुसंधान है, ठीक ना, डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन, ठीक, जिसे आप भारत का रक्षा अनुसंधान कहते हैं drdo। वहाँ पे वैकेंसी निकली है अप्रेंटिस वालों के, ठीक, जो तीन प्रकार के पोस्ट है, एक आईटीआई के लिए, एक ग्रेजुएट लेवल का और एक है डिप्लोमा लेवल का। तीनों के बारे में हम पूरी की पूरी जानकारी जानेंगे, जो कि एक उम्मीदवार को किसी भी प्रकार का कन्फ्यूजन ना रखे, ठीक ना, वैसे ही हम जानकारी जानेंगे। देखिए ये जो मैं आपको दिखा रहा हूँ नोटिस, ये उनका official not है drdo की ओर से जारी किया हुआ, ठीक। सारा कोई पढ़ेंगे हम लोग आपस में, ठीक, और किसी भी प्रकार का कन्फ्यूजन होगा आपको तो सारा यहाँ पे दूर हो जाएगा, इसकी मैं वादा करता हूँ आपसे। आइए देखिए एक नोटिफिकेशन पढ़िए, आपको सारा का सारा अच्छे से कोई भी वीडियो और देखने की ज़रूरत नहीं होगी। देखिए बेंगलुरु की ओर से वैकेंसी है, यानी जो drdo है, ठीक ना, बेंगलुरु। अब देखिए यहाँ पे हम बात कर लेते हैं फॉर फिलिंग ऑनलाइन एप्लीकेशन, ठीक, आपका स्टार्टिंग हो जाता है फॉर्म भरने की तिथि 5 जनवरी 2021 से, ठीक, और लास्ट कितना तक होगा अभी हम सारा कुछ जानेंगे। तो देखिए ये जो वैकेंसी निकली है अप्रेंटिस की है, नौकरी नहीं है। फिर से मैं बता दूं, अप्रेंटिस अलग होता है, वैकें और नौकरी अलग होती है, ठीक ना। तो यह अप्रेंटिस है और किस एक्ट के तहत है, एक्ट 1961 के तहत। यहाँ पे देखिए 1961 लिखा है, ठीक, एक्ट 1961 के तहत। अब देखिए यहाँ पे तीन प्रकार की वैकेंसी आई है। पहले हम जानेंगे ग्रेजुएट लेवल की वैकेंसी के बारे में, ठीक, उसके बाद में डिप्लोमा के जानेंगे, उसके बाद में आईटीआई की जानेंगे, और सैलरी भी कितनी मिलेगी वो भी जानेंगे, एज लिमिट सारा कुछ ए टू जेड जानेंगे। देखिए पहले यहाँ पे बात की गई है हमारा क्वालिफिकेशन की, दूसरा में नंबर में बात किया गया है पोस्ट में, और तीसरे खाने में बात की गई है एज लिमिट की, और चौथी में क्वालिफिकेशन कितनी होनी चाहिए, ठीक। तो पहले नंबर में पोस्ट देखिए, ये मैं ग्रेजुएट लेवल की बात कर रहा हूँ, ठीक। इसमें आपका केवल बीई बीटेक और उससे समांतर इक्विवेलेंट होने चाहिए। तो देखिए पहले नंबर में क्या आते हैं, इसके लिए 30 पोस्टें हैं। यहाँ पे चार प्रकार मैकेनिकल का है, ठीक ना, और दूसरा है प्रोडक्शन का, तीसरा है, और ये सारा चीज़ है पहले खाने में, ठीक। इसमें कितने पोस्ट हैं, टोटल 30 पोस्टें हैं। एज लिमिट कितनी है इन सभी के लिए, ग्रेजुएट लेवल में सभी के लिए कम से कम उम्र आपकी 18 वर्ष होनी चाहिए, अधिक से अधिक उम्र 27 वर्ष होनी चाहिए। ओबीसी के लिए 30 वर्ष हो जाएगी, एसटी एससी के लिए 32 वर्ष हो जाएगी, और पीडब्ल्यूडी के लिए आपकी 37 वर्ष हो जाएगी। पीडब्ल्यूडी यानी कि जो फिजिकल रूप से डिसेबल्ड है मेरे भाई, कुछ जिनका शरीर कुछ नुकसान है, ठीक ना, उनको पीडब्ल्यूडी। अब देखिए यहाँ पे हम दूसरे नंबर में बात करते हैं पोस्ट जिनकी 15 है वो है, और तीसरे नंबर में पोस्ट है 12, ठीक। चौथे नंबर में जो कि कंप्यूटर साइंस वगैरह है उसमें है 18 पोस्ट। आपकी जो भी पोस्ट है उसे देख लीजिए, ठीक। और पाँचवें नंबर में जो पोस्ट है उसमें चार टोटल पोस्टें हैं और छठे में जो सिविल इंजीनियरिंग की पोस्ट है उसमें केवल एक पोस्ट है। टोटल अस्सी पोस्टें हो जाती है ग्रेजुएट लेवल में, ठीक। सारा का आपको देख लें कितने पोस्टें हैं और इसमें क्वालिफिकेशन क्या है, बीई या बीटेक, ठीक। अब यहाँ पे देखिए, अभी सैलरी भी मैं बताऊंगा, सारा कुछ बताऊंगा। क्वालिफिकेशन देख लीजिए, और डिग्री इन इंजीनियरिंग, और यहाँ पे आपको इंजीनियरिंग की डिग्री चाहिए या फिर टेक्नोलॉजी की, ठीक ना, टेक्नोलॉजी है, टेक्नोलॉजी जिस तकनीकी बोलते हैं वो आनी चाहिए, ठीक। तो मुझे नहीं लगता है कि आप में से कोई लोग ग्रेजुएट लेवल में शायद ही कोई भरेंगे, ठीक। एक दो होंगे तो भर दीजिएगा, क्योंकि इसमें ज़्यादा इस मतलब ऐसे पोस्टों में ज़्यादा लोग अप्लाई नहीं करते हैं। तो जो भी अप्लाई करता है उनका हो जाता है कि हाँ भाई हो जाएगा, क्यों? क्योंकि ऐसे पोस्टों में ज़्यादा लोग अप्लाई नहीं करते हैं, ठीक। तो आप अप्लाई करेंगे तो नाइन्टी परसेंट चांसेस होगा कि आपका हो जाएगा। डिप्लोमा में देखिए, ठीक, टेबल टू में डिप्लोमा के बारे में हम सारा कुछ जानेंगे। तो डिप्लोमा में क्या बताया गया है, यहाँ पे टोटल पाँच पोस्टें हैं, और सॉरी यहाँ पे डिप्लोमा के लिए टोटल तीस पोस्टें हैं, ठीक। यहाँ पे देखिए टोटल तीस पोस्टें हैं। पहला नंबर से हम जानना शुरू करते हैं। तो पहले नंबर में कौन से ट्रेड आते हैं और दूसरे नंबर में वैकेंसी कितनी है, तीसरे नंबर में आपकी उम्र सीमा क्या होनी चाहिए और चौथे में मिनिमम क्वालिफिकेशन यानी कि आपकी योग्यता क्या होनी चाहिए। तो पहले नंबर में देखिए मैकेनिकल, ठीक ना, प्रोडक्शन, टूल एंड जो वगैरह है, इसके लिए पंद्रह पोस्टें हैं, ठीक। दूसरे नंबर हम पहले एज लिमिट जान लेते हैं। इसमें कम से कम अठारह एज लिमिट है और सभी के लिए वही है, अठारह से सत्ताईस, ओबीसी के लिए तीस और एसटी एससी के लिए बत्तीस, पीडब्ल्यूडी के लिए सैंतीस वर्ष, ठीक। आपकी डिप्लोमा डिग्री होनी चाहिए इन सब ट्रेडों में। देखिए अगर आप इलेक्ट्रिकल किए हैं या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स किए हैं, ठीक ना, या फिर कम्युनिकेशन किए हैं, तो इन सब के लिए दस पोस्टें हैं। इंस्ट्रूमेंट, ठीक ना, इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंट किए हैं तो इन सब के लिए कितने पोस्टें हैं, दस पोस्टें। अगर आप कंप्यूटर साइंस से किए हैं तो आपके लिए पाँच पोस्टें हैं, ठीक। भारत की किसी भी यूनिवर्सिटीज़ की हैं उससे उनका कोई मतलब नहीं, लेकिन आपका फॉरेन से नहीं होना चाहिए, यानी कि आप विदेश से डिग्री प्राप्त किए हैं तो आपको यहाँ पे नौकरी नहीं मिलेगा, केवल भारत में ही डिग्री प्राप्त किए हों, ठीक। देखिए इंजीनियरिंग कंप्यूटर नेटवर्किंग के लिए कितनी पोस्टें हैं, इसके लिए यहाँ पे पोस्टों का जिक्र बताया पाँच, ठीक। कंप्यूटर साइंस और जो कंप्यूटर नेटवर्किंग है दोनों के लिए पाँच पोस्टें हैं। सब के लिए आप भारत में किसी भी कहीं से भी किए हैं आप डिप्लोमा, आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, ठीक। लेकिन विदेश से किए हैं तो नहीं कर पाएंगे, ठीक, फॉरेन से नहीं होना चाहिए। अब देखिए आईटीआई वालों की मैं बात करता हूँ। आईटीआई वालों की क्या है कि इतने ही ट्रेड दिए हैं और टोटल चालीस पोस्टें हैं। कौन कौन से ट्रेड दिए हैं, पूरे आठ ट्रेड हैं। पहले नंबर पे आता है हमारा मैकेनिस्ट का, ठीक ना, इसमें पाँच पोस्टें हैं। एज लिमिट सारा का सारा वही है, अट्ठारह वर्ष कम से कम, ज़्यादा से ज़्यादा सत्ताईस वर्ष, ओबीसी के लिए ज़्यादा से ज़्यादा तीस वर्ष, एसटी एससी के लिए बत्तीस वर्ष और पीडब्ल्यूडी के लिए सैंतीस वर्ष।
पहले पोस्ट क्या है, मैकेनिस्ट, इसमें पाँच पोस्टें हैं, फिटर के लिए आठ पोस्टें हैं, टर्नर के लिए पाँच पोस्टें हैं, इलेक्ट्रीशियन के लिए चार पोस्टें हैं, वेल्डर के लिए दो पोस्टें हैं, सीट मेटल वर्कर के लिए दो पोस्टें हैं, कंप्यूटर ऑपरेटर प्रोग्रामिंग असिस्टेंट यानी कि कोपा जो होता है जिसमें आपको कंप्यूटर के कार्य कार्य करने होते हैं, उसमें बारह पोस्टें हैं, ठीक ना, कोपे की वैकेंसी ज़्यादा है यहाँ पे। और हेल्थ सेफ्टी इन्वायरमेंट जो है उसके लिए कुल दो पोस्टें हैं, ठीक। वही चाहिए आपकी टेंथ के बाद आईटीआई किए हों, ठीक, आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। फॉर्म भरने का फीस कितना लगेगा वो भी मैं बता दूँ, फॉर्म भरने का एक भी रुपये ही नहीं लगेंगे, बिल्कुल फ्री है फॉर्म, किसी भी कैटेगरी से हो कोई भी आदमी भरे, यहाँ पे फॉर्म फ्री है। महिला और पुरुष दोनों यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ठीक ना। गर्ल्स लोग को बहुत डाउट होता है कि फॉर्म भरें या ना भरें। अब हम बात कर लेते हैं थोड़ा इंपॉर्टेंट बातों की, आपका एग्जाम कब वगैरह, ठीक ना, वगैरह वगैरह। देखिए यहाँ पे और मेडिकल वगैरह की भी बात करेंगे, तो चलिए इम्पोर्टेंट बातों को मैं जान लेता हूँ, ठीक। देखिए आपको क्या क्या वहाँ पे ले जाना है। सबसे पहले तो मैं सैलरी बता दूँ, स्टाइपन मिलेगा कितनी, बी बी टेक वालों के लिए जो ग्रेजुएट लेवल है उनको नौ हज़ार रुपये, डिप्लोमा वालों के लिए आठ हज़ार रुपये, I T I वालों के लिए सात हज़ार रुपये। ये जो आप नोटिफिकेशन देख रहे हैं इसका मैं पूरा का पूरा लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं आसानी से, ठीक ना। देखिए मेडिकल फिटनेस आपका चेक होगा, ठीक, और सब नॉर्मल रहेगा, ज़्यादा हाई नहीं होगा मेडिकल, सब कुछ ईजी रहेगा। और एग्ज़ाम भी इनका ईजी होता है, ज़्यादा हाई लेवल का नहीं होता है, ठीक। अप्रेंटिस के जितने भी एग्ज़ाम होते हैं सभी ईजी होते हैं, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पे ज्वाइनिंग वगैरह की बात कर लें तो यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स, इससे पहले आता है कि डॉक्यूमेंट्स आपको क्या-क्या ले जाने हैं। अगर आपको सिलेक्शन हो जाता है, एग्जाम में पास हो जाते हैं, तो आपको डॉक्यूमेंट्स में क्या-क्या ले जाने हैं। टेंथ का marksheet, B B T diploma जो भी कि यहाँ पे या I T I, उन सब का मार्कशीट ले जाना है आपको, ठीक ना, सभी सेमेस्टर का। Degree, provisional degree, diploma, N T C certificate ले जाना है आपका, ठीक ना, जो भी आपका। कास्ट सर्टिफिकेट ले जाना है, अगर आप एज की छूट लेते हैं तो आपको कास्ट सर्टिफिकेट ले जाना है, ठीक ना। पीडब्ल्यूडी को सर्टिफिकेट ले जाना है, अगर आप उससे भरते हैं तो पीडब्ल्यूडी। फ़ोटो ले जाने हैं आपके, ठीक ना, चौबीस से पच्चीस कॉपी फ़ोटो लेते जाइएगा। और यहाँ पे फ़ोटो जो होगा वो आपकी ID card issue government of India, Aadhaar card ले जाइएगा, पैन कार्ड है तो पैन कार्ड लेते जाइएगा, या फिर ड्राइविंग लाइसेंस लेते जाइएगा, वोटर कार्ड भी लेते जाइएगा, जितना डॉक्यूमेंट्स होता है ना सारा कुछ लेते जाइएगा। ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट, अगर आप ई डब्ल्यू एस से भरे हैं तो ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट लेते जाइएगा। टू पासपोर्ट साइज फ़ोटो, ठीक है ना, लेते जाइएगा। यहाँ पे फोटोग्राफी लिखे हैं टू, लेकिन आप दस बारह ही लेते जाइए, ठीक है ना, क्योंकि ज़्यादा ज़रूरत पड़ जाता है वहाँ पे। अब हम ज्वाइनिंग वगैरह और एग्जाम वगैरह और last date की बात करते हैं, ठीक। तो देखिए जो पारा सेवन है, तो पार्ट सेवन, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक ना, और इसी में सारा कुछ बताया गया है। तो आइए जानते हैं। देखिए last date of submission online application, form भरने की last date कब है? 29 जनवरी 2021, ठीक। देखिए पब्लिश ऑफ फर्स्ट लिस्ट, आपका जो फर्स्ट लिस्ट जारी किया जाएगा शॉर्ट लिस्टेड का कैंडिडेट फॉर इनवाइट, ठीक ना, यानी कि डीआरडीओ में फर्स्ट लिस्ट जारी की जाएगी 12 फरवरी को, यानी कि इसी फर्स्ट लिस्ट को ही हम मेरिट लिस्ट बोलते हैं। मेरिट लिस्ट आपकी 12 फरवरी को की जाएगी जारी। आपका एग्जाम मैं बता दूं यहाँ पे जनवरी में ही कर दिया जाएगा, सॉरी फरवरी में ही कर दिया जाएगा, ठीक ना, फरवरी 4 या 5 को कर दिया जाएगा, ठीक, इतने ही के बीच कर दिया जाएगा और 12 तारीख को आपकी मेरिट लिस्ट जारी कर दी जाएगी। Apprentice by candidate to join G T H apprentice trainee, ठीक ना, इनका ज्वाइनिंग कब होगा? जो जी टी आर ई एच जैसे को वालों के लिए ज्वाइनिंग हो जाएगा आपका 21 फरवरी 2021 को, ठीक, 21 फरवरी को हो जाएगा। और यहाँ पे बताया गया है कि interaction with the short listed candidate who have submitted accepted join as per para C, जो पारा सी के अंतर्गत आते हैं, ठीक ना, पर एज पर पर सी एबव उनको 24 फरवरी को कर लिया जाएगा। और किसी भी प्रकार का अगर प्रॉब्लम आता है, ठीक ना, तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। और सारा का सारा ज्वाइनिंग जो है, किसी भी कैंडिडेट का अगर ज्वाइनिंग होना होगा तो 1 अप्रैल तक लास्ट ज्वाइनिंग होगा, ठीक ना, 1 अप्रैल 2021 तक। तो और भी कुछ चीज़ें होंगी आपको मालूम करनी, तो यहाँ पे आप इसे पढ़ सकते हैं, पीडीएफ का लिंक मैं दे ही रहा हूँ। और फिर भी अगर कुछ डाउट होगा तो प्लीज़ कमेंट कर दीजिएगा, मैं उनका उत्तर हमेशा आपको दूंगा, ठीक ना। Thank you. और आपको एक अच्छे फॉर्म भरना ही चाहिए, मोबाइल से फॉर्म को कभी नहीं भरना चाहिए। डीआरडीओ वगैरह और बार्क वगैरह जब भी आप साइंटिस्ट वालों की फॉर्म भरते हैं तो मोबाइल से फॉर्म को ना भरिएगा, ठीक ना। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। कोई भी डाउट हो तो आप हमें कमेंट कर लीजिएगा और दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।